पूरी दुनिया में लोगों के अवरिज लाइफ ही 70 साल होती है कुछ लोग इससे ज़्यादा सिंदगी बसर कर लेते हैं और कुछ लोग तो जवानी में ही इस दुनिया से चले जाते हैं कहा जाता है कि हम बहुत तेजी से बड़े हो जाते हैं अगर हम 60-70 साल भी जिंदगी जीले तो ये बहुत ज्यादा होती है जरा सोचे अगर हमारी लाइफ का साइकल सिर्फ 24 गंटे का होता हम इनी 24 गंटे के अंदर पैदा होते, जवान होते, बुड़े हो जाते और मर जाते अगर हमारी लाइफ इतनी ही चोटी होती, तो हमारा लाइफ स्टाल कैसा होता और क्या ऐसा होना पॉसिबल भी है असलम लेकूँ मेरा नाम है दिशान और आज की वीडियो में हम इसी बात को जानेंगे जब हम बड़े होते हैं तो हमारी बाड़ी के अंदर नए सेल पैदा होते हैं और पुराने सेल मर जाते हैं यह प्रोसिस हमारी लाइफ के 20 साल तब बहुत तेवी से जा रहा होता है लेकिन इसके बाद यह काफी स्लो हो जाता है यही प्रोसेस हमारे बड़े होने की वज़ा बनती है हमारे डियने का एक इसा जिसे टॉलोमर्स कहते हैं इसका काम यह होता है के निये सैल बनते होगत हमारे डियने की इफाज़त करे लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं टेलिमर्स कमजोर होना शुरू हो जाते हैं और वो हमारे डीने की इफासद नहीं कर पाते और इसी वज़ासे हमारी जिसन के अंदर ने सैल भी बनना छोड़ देते हैं अगर आपके लाइफ सिरुफ 24 गंते की है तो आप 6 बजे पर पैदा होते हैं और 6 बचकर 18 मिनट पर आप एक साल के हो जाते हैं हर मिनट के दुरान आप 1.5 सेंटी मीटर तक लंबे होंगे जबके आपके वज़र में 300 ग्राम तक का इजाफा होगा अगले 18 मिनट में आप 2 साल के हो जाएंगे और आप 50 तक लफास बोल पाएंगे वेलो मीट तो है कि सबसे पहले आप मेरे चैनल का नाम बोलें और 7 साथ इसको सस्क्राइब भी कर दें 7 बच कर 29 मिनट पर आप 5 साल के हो गए हैं और आपके स्कूल की जाने की उमर हो गई है पूरी दुनिया में एक एवरेज इंसान 13 साल स्कूल में गुजारता है लेकिन आपको गुजारने हैं सिरफ 3 गंटे और 51 मिनट ग्यारा बचकर 20 मिनट पर आप 18 साल के हो गए हैं और आपको ID काड़ बनवा लेना चाहिए बारा बचकर 22 मिनट पर आपने कालेज से ग्रेजिवेशन कर लिया है अब चाहे इतने वक्त में आपके मैटर का रिजल्ट ही ना आया हो एक बचकर 24 मिनट पर आपने शादी कर ली है और शायद आप आपके बच्चे भी हो लेकिन फैमली को बड़ा करना कोई असान काम नहीं अब आपको जॉब की भी जुरुरत है आपकी 24 गंटे लाइफ में 4 गंटे तो आप जॉब में ही लगा देंगे दो बचकर 35 मिनट आप 30 साल के हो गए है और पूरे 6 बचे आप 40 साल के हो गए है आट बचकर 49 मिनट और अब आप 50 साल के हो गए है अब आपके बाल सफेद होना शुरू हो गए है और शायद आपके चहरे पर भी बड़ापे के असरात नजर आने लग गए है एक बच कर 16 मिनट पर आप 65 साल के हो गए हैं और आपके रेटार्मेंट का वक्त आ गया है और अब आपके पास कुछ ही गंटे हैं जिन्दगी को इंजॉई करने के लिए और अब दुबारा फिर से 6 बच गए हैं यानि आपके लाइफ के 24 गंटे पूरे हो गए हैं अब आपकी उमर 81 साल है और आप मर गए हैं वेल टैंक फुरी दुनिया में कोई भी एक ऐसी कंडिशन मुझूद नहीं जब आपको 80 साल की लाइफ 24 गंटे में जीनी पड़े लेकिन इसे हमें एक बात का एसास दरूर होता है कि हमारी लाइफ बहुत ही इंपॉर्टेंट है और हमें इसमें टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए अब आपकी लाइफ 60 साल की हो 50 साल की हो या इससे भी कम हो आपको अपकरणी जिन्दगी में हर गंटे की कदर करनी चाहिए जब आपकी फूरी लाइफ गुदर जाए तो शायद आपको ऐसा ही लगे के आपको तिरफ 24 गंटे की जिन्दगी ही गुदरी है हमारी लाइफ बहुत तेज़ी से गुदर जाती है और हमें पता ही नहीं चलता बस यही ताच का हमारा वीडियो मीध आपको पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो का लाइक कर दें और मधीद आथी वीडियो के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करना मत बूलिएगा आलापिज